नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबके अपने यूट्यूब चैनल में। तो यहाँ पे bihar ITI inter exam 2022 को लेकर यहाँ पे जो कि आज के इस वीडियो में जो कि syllabus का वो जानकारी यहाँ पे देने वाले हैं। बहुत सारे छात्र यहाँ पे कमेंट कर रहे थे कि सर कितना नंबर का जो कि ऑब्जेक्टिव पूछा जाता है एग्जाम में और पेपर में क्या पूछा जाता है, कौन-कौन syllabus रहता है, तो उसका भी जानकारी जो कि आपको देने वाले हैं कि अगर आप ये पढ़ के जाते हैं तो आपको यहाँ पे पास होने से जो कि कोई नहीं रोक सकता है। जी हाँ दोस्तों, आज syllabus की जानकारी जो कि हम देने वाले हैं अपने चैनल के माध्यम से। तो वीडियो आप लोग को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा ताकि जितने भी छात्रों की bihar ITI से जो कि इंटरमीडिएट 2022 का एग्जाम देने वाले हैं उन तक जो कि ये वीडियो जो कि पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं hindi english exam में जो कि कैसा पैटर्न जो कि इस बार 2022 में जो कि 7 जुलाई को आपका एग्जाम होने वाला है, उसमें कौन कौन से जो कि प्रश्न, कैसे प्रश्न जो कि पूछे जाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, वीडियो को लाइक करिए। देखिए बात करें यहाँ पे हिंदी की, देखिए ये दो, अ, 2021 वाला पेपर है। अगर आप चाहते हैं, मेरे पास देखिए 2021 का जो कि पेपर रखा हुआ है, ठीक है, अगर आप चाहते हैं तो उसका हम पूरा एनालिसिस जो कि करा सकते हैं। 2020 का भी मेरे पास जो कि पेपर है और 2021 का भी पेपर है मेरे पास। तो अगर आप चाहते हैं तो मैं आपको एनालिसिस करा दूंगा। उससे पहले एक काम करना होगा कि आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। जी हाँ दोस्तों, मैं जैसे ही आप लोग को, आ, इसका अपडेट दूँ तो आपको सबसे पहले जो कि पहुंच जाए। मात्र एक यूट्यूब चैनल जो कि हमारा है, जो कि आईटीआई से इंटर का पल पल अपडेट जो कि आप लोगों को प्रोवाइड कराते रहता है। तो देखिए यहाँ पे बात करें जो कि कुल प्रश्नों की संख्या आपको, अ, 100 नंबर तो आपका ऑब्जेक्टिव जो कि पूछा जाएगा, 100 क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव। बहुत सारे छात्र बोल रहे हैं कि सर 50 ही पूछा जाएगा क्या, नहीं, और 6 जो कि आपका, अ, क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। तो टोटल जो कि 106 जो कि क्वेश्चन यहाँ पे रहने वाला है। देखिए आपका जो कि एग्जाम टाइमिंग है, देख सकते हैं यहाँ पे, देखिए, अ, पूर्णांक जो कि वो 100 नंबर का होने वाला है। और एग्जाम टाइमिंग की बात करें तो देखिए 3 घंटा 15 मिनट जो कि आप लोग को यहाँ पे जो कि पूछा जाएगा, अ, मतलब 3 घंटा 15 मिनट समय दिया जाएगा। देखिए हिंदी का कोड जो कि 106 होता है, आपने अपने एडमिट कार्ड पे भी मिला लीजिएगा। इधर जो कि आपका आएगा वहाँ पे, अ, उत्तर पुस्तिका जो कि संख्या यहाँ पे रहता है। तो चलिए यहाँ पे जान लें कि किसमें जो कि कितना ऑब्जेक्टिव जो कि पूछा जाता है। बात करें हिंदी की तो देखिए पिछली बार हिंदी में जो कि, अ, पूछा गया था 100 ऑब्जेक्टिव, जैसा कि यहाँ पे अ, खंड अ में देखने को मिल जाता है आपको। प्रश्न संख्या 1 से 100 तक के प्रत्येक वस्तुनिष्ठ प्रश्न के साथ 4 विकल्प दिए गए हैं, जिनमें से कोई एक सही है। अ, इन, अ, 100 प्रश्नों में से किन्हीं 50 प्रश्नों के अपने द्वारा चुने गए सही विकल्प ओ एम आर पुस्तक पर चिन्हित करें। तो आप लोग को मैं जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ, बहुत सारे छात्र जो कि बोल रहे थे कि सर 50 ही ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा क्या, नहीं, देखिए 100 ऑब्जेक्टिव जो कि पूछा जाएगा। इसी को लेकर पिछली बार जो कि पेपर वो रद्द कर दिया गया था एक बार, आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। तो देखिए आप लोग को जो कि 100 ऑब्जेक्टिव जो कि यहाँ पे पूछा जाएगा। देखिए एक से सौ तक आपका ऑब्जेक्टिव रहेगा, उसमें से आपको क्या करना है, पचास का ही उत्तर देना है। जी हाँ दोस्तों, पचास का ही आपको ओ एम आर पे टिक करना है। जी हाँ दोस्तों, ओ एम आर पे टिक करना है। ऐसा जानकारी आपको कोई नहीं देता है, ठीक है, इसलिए आप लोग अच्छा तरह से जो कि समझ लीजिए। पचास को आप लोग को ओ एम आर पर जो कि टिक करना है। जी गोलियाना रहता है आपको जो कि टिक करना रहता है ब्लैक ब्लू पेन से। तो आप लोग ये समझ गए कि आप लोग को जो कि सही ऑब्जेक्टिव जो कि आने वाला है वो पचास पचासी का आपको उसमें से जो कि चुन के आपको जो कि आंसर देना है। ये नहीं कि सौ नंबर सौ ऑब्जेक्टिव आया और सौ को गोलिया दिए, ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आपका नंबर जो कि कट सकता है, इसलिए आप लोग को सौ ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा, पचास का ही आंसर दे के देना है आप लोग का। ये तो हो गया ऑब्जेक्टिव की बात हो गया। अब बात करते हैं सब्जेक्टिव की। तो देखिए यहाँ पे सब्जेक्टिव जो कि आप लोग का छः क्वेश्चन जो कि उसमें पूछा जाता है। तो चलिए हिंदी का लिए हम बता देते हैं आप लोग का यहाँ पे syllabus की जानकारी भी दे देते हैं, क्या क्या आप लोग को पढ़ के जाना है। देखिए यहाँ पे जो कि आपका विषय सूची की बात करें, देखिए हम आपको पूरा डाउट के साथ जो कि आप लोग का क्लियर जो कि हम करते हैं। देखिए विषयनिष्ठ लघु उत्तरीय देख सकते हैं, दस नंबर का जो कि क्वेश्चन पूछा जाएगा। देखिए पाँच क्वेश्चन इसमें से रहेगा जो कि दस नंबर का दस अंक आपको इसमें से जो कि दिए जाएंगे। और विषयनिष्ठ प्रश्न दीर्घ उत्तरीय की बात करें तो तीन, देखिए पंद्रह नंबर का ये पूछा जाएगा, देख सकते हैं। और देखिए लघु उत्तरीय आपका दस नंबर का जो कि पूछा जाएगा। और देखिए यहाँ पे आपको पढ़ना क्या है, देखिए बात करें यहाँ पे, देखिए अगर आप खंड ख में जो कि ये सब पढ़ लेते हैं किताब से, जो कि आप लोग इस लेखक का नाम, कवि का नाम जो कि याद कर लेते हैं, तो आपका जो कि बीस नंबर कंफर्म हो गया। जी हाँ, तो बीस नंबर जो कि आपका ऑब्जेक्टिव में जो कि और सब्जेक्टिव को लेकर यहाँ पे कंफर्म हो जाएगा। देखिए खंड ख में भी आप यहाँ से जो कि बारह पार्ट दिया गया है, इसको भी आप लोग जो कि याद कर लीजिए, ठीक है। ये देखिए कड़बक जिसकी इसके लेखक हैं मालिक मोहम्मद जायसी, ऐसे आप लोग को जो कि याद कर लेना है। अगर आप चाहते हैं तो मैं इसका जो कि syllabus भी करा दूंगा, आप कमेंट बॉक्स में बताइए कि आपको चाहिए या नहीं। और देखिए आपकी बा यहाँ पे बात करें, यहाँ पे व्याख्या करने के लिए जो कि यहाँ पे आठ नंबर का पूछा जाएगा, जैसे कि आप लोग को देखने को मिल जाता है हिंदी साहित्य का इतिहास, पत्र लेख आप लोग को पाँच नंबर के लिए पूछा जाएगा। यहाँ पे महत्वपूर्ण निबंध जो कि आठ नंबर के लिए लिखने के लिए आएगा, यहाँ पे देख सकते हैं निबंध आपको आठ नंबर का एक निबंध जो कि आठ नंबर का रहेगा। संक्षेपण करने के लिए चार नंबर के लिए जो कि आप लोग को पूछा जाएगा, आप लोग देख सकते हैं। यही जो कि आज का जो कि हिंदी का syllabus था। अब बात करेंगे चलिए जो कि इंग्लिश का syllabus आप लोग को यहाँ पे दिखा देते हैं। इंग्लिश के syllabus दिखाने से पहले आपको बता दूं कि इसको आप लोग याद कर लीजिए। बातचीत के लेखक जो कि बालकृष्ण भट्ट है, ऐसे आप लोग को जो कि ये जो कि बारह जो कि अगर आप याद कर लेते हैं ना तो आपको यहाँ पे बीस नंबर जो कि कंफर्म हो जाएगा। ये तो हम हंड्रेड परसेंट आप लोग को गारंटी देते हैं। और पचास नंबर का आप जो को आप लोग को जो कि ग्रामर पढ़ लेना है, ठीक है दोस्तों। पचास नंबर का जो कि आपको यहाँ पे ग्रामर जो कि करके जाना है। मेरा अनुभव है, मैं आप लोग को यहाँ पे जानकारी दे रहा हूँ। पचास नंबर का आप पचास को आप लोग का ग्रामर में से पूछा जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब इंग्लिश की जो कि जानकारी देते हैं, इंग्लिश में कितना ऑब्जेक्टिव जो कि यहाँ पे इस बार जो कि रहने वाला है।
ये पिछली बार का जो कि ये क्वेश्चन पेपर है, जैसा कि आप लोगों को पता होना चाहिए, विषय कोड जो कि इंग्लिश का 105 होता है, आप अपने एडमिट कार्ड पे भी देख सकते हैं अगर आपका डाउट है तो। देखिए औद्योगिक प्रशिक्षण उच्च माध्यमिक स्तरीय भाषा हिंदी एवं अंग्रेजी परीक्षा 2021 देखने को मिल जाता है। इंग्लिश का विषय है, देख सकते हैं आप लोग। इधर जो कि उत्तर पुस्तिका संख्या, इसको आप लोग को ओ एम आर पर भरना होता है, ठीक है। और ये यहाँ पे देखिए जो कि इसमें जो कि क्वेश्चन आप लोग का पूछा जाएगा, तो कुल प्रश्नों की संख्या 107 रहेगा। सौ ऑब्जेक्टिव जो कि इसमें भी पूछा जाएगा। ऑब्जेक्टिव की जानकारी आगे हम आपको बताने वाले हैं, ठीक है। और देखिए समय की बात करें तो देखिए समय आपका जो कि तीन घंटा पंद्रह मिनट जो कि रहने वाला है इस बार भी, आपको देख सकते हैं समय में कोई चेंजेस जो कि नहीं किया जाएगा। और यहाँ पे देखिए जो कि टोटल यहाँ पे सौ नंबर का आपका जो कि ये एग्ज़ाम होने वाला है इंग्लिश और हिंदी का। तो देखिए चलिए बात कर लेते हैं इसमें कितना ऑब्जेक्टिव जो कि आप लोग को पूछा। देखिए आप लोग को सेक्शन ए मिलेगा, जो कि सेक्शन ए में आप लोग का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आता है, यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो देखिए इसमें लिखा गया है क्वेश्चन नोज वन टू से have for option out of which only one is correct. मतलब बताया गया है कि ये आपको सही क्वेश्चन दिया गया है, उसमें से आप लोग को चार ऑब्जेक्टिव जो कि दिया गया है उसमें से एक को सही है जिसको आप लोग को टिक करना है। तो आप लोग सिंपली यहाँ पे समझ लीजिए जो कि आपका यहाँ पे इंग्लिश में भी जो कि सौ ऑब्जेक्टिव जो कि इस बार भी रहने वाला है, जिसमें से आपको जो कि पचास का आंसर देना है। जैसा कि यहाँ पे आपको साइड में एक देखने को मिल जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपको यहाँ पे पचास जो कि का ही आंसर देना और एक नंबर कराएगा प्रति क्वेश्चन आपको ऑब्जेक्टिव एक नंबर कराएगा पचास मार्क्स का। यहाँ पे आप लोग अच्छी तरह से जो कि समझ लीजिए, ठीक है। सौ ऑब्जेक्टिव पूछा जाएगा और पचास का ही आप लोग को उसमें से क्या है कि आंसर देना है। ओ एम आर पुस्तक पे जो कि आप लोग को गोलियाना रहता है, टिक करना रहता है। ऐसा नहीं है कि आप लोग सौ आया और सौ को सौ को फर दिए, ऐसा नहीं है, ठीक है। आप लोग जो कि अच्छी तरह से एग्जाम में जो कि सात जुलाई को आपका एग्जाम होने वाला है इस बार 2022 में, जो कि जल्दी ही एग्ज़ाम जो कि आप लोग का हो रहा है। तो देखिए यहाँ पे आप लोग समझ गए कि जो कि सौ क्वेश्चन जो कि इंग्लिश में भी आने वाला है, पचास मार्क्स का रहेगा। आप लोग का टाइमिंग भी तीन घंटा पंद्रह मिनट का जो कि रहने वाला है। आप लोग को समझ गए। अगर आप चाहते हैं कि मैं हिंदी और इंग्लिश का जो कि 2022 का पेपर करा दूं करा दूं तो आप लोग को मैं बता दूं, तो अगर आप कमेंट करिए, ठीक है। अगर आप लोग को चाहिए तो मैं हिंदी और इंग्लिश का जो कि 2021 में देख सकते हैं, जैसा कि पूछा गया मेरे पास जो कि क्वेश्चन पेपर वो रखा गया है, क्योंकि हमारे यहाँ का बहुत छात्र जो कि एग्ज़ाम दिया था, मेरा अनुभव यहाँ पे है कि मैं आप लोग को यहाँ पे जो कि जानकारी दे देता हूँ। जो कि देखिए तो आज की इस वीडियो में मैंने आप लोग को बता दिया कि एग्ज़ाम पैटर्न है वो यहाँ पे किस प्रकार का रहने वाला है। देखिए इंग्लिश का जो कि मेरे पास यहाँ पे जो कि जानकारी नहीं था, इसलिए मैं हिंदी का आप लोग को यहाँ पे बता दिया कि क्या क्या जो कि पूछा जाएगा यहाँ पे हिंदी में। आप लोग जितना मैंने आप लोग को बताया उतना अगर आप कर ले, जितना आप लोग कर लेते हैं उतना जो कि आप लोग को यहाँ पे बढ़िया रहेगा दोस्तों एग्ज़ाम में। तो आप लोग क्या है कि अच्छी तरह से जो कि एग्ज़ाम की तैयारी करके जाइए, ठीक है। और यहाँ पे देखिए हमारे चैनल के माध्यम से जो कि bihar ITI inter का जो कि यहाँ पे पल पल अपडेट जो कि दिया जाता है, ठीक है। इसलिए आप चैनल से जुड़ जाइए, ठीक है। और वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और अपने दोस्तों में शेयर करिए। तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट किसी अदर वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद।